बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my channel Hot Flame. आज हम अपने किचन में bread के साथ एक बहुत ही सिंपल और मज़ेदार सा स्नैक बनाएंगे, potato bread rolls. तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम उसकी फिलिंग तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने ये तीन चार अदद मीडियम साइज़ के आलू लिए और उनको मैंने बॉयल करके पील कर लिया है। अब हम लेंगे एक बड़े साइज़ का बाउल और इन तमाम आलूओं को हम ग्रेट कर लेंगे। आप चाहें तो मैश भी कर सकते हैं। हम इन आलूओं को अच्छी तरह से ग्रेट कर लेंगे ताकि इनके अंदर कोई भी सख्त पोर्शन या आलू का कोई भी पीस ना रहे, सारा अच्छी तरह से मैश हो जाए। आलू जो हैं वो ग्रेट हो चुके हैं। अब इसके अंदर हम अपनी तमाम चीज़ें ऐड करेंगे। मैंने एक छोटे साइज़ की कैरेट ली और उसको इस तरह से छोटा छोटा सा काट लिया, ये जाएगी इसके अंदर। एक शिमला मिर्च यानी कैप्सिकम, वो भी मैंने छोटे साइज़ की ली और उसको भी मैंने इस तरह से छोटा छोटा काट लिया, ये इसके अंदर जाएगी। इसके बाद इसमें जाएगा धनिया, फ्रेश कोरिएंडर, ये आप डाल लें। इसके बाद इसमें जाएगा half teaspoon salt, quarter teaspoon इसके अंदर जाएगी रेड चिली पाउडर यानी कि लाल मिर्च का पाउडर। आप चाहें तो इसकी जो क्वांटिटी है ये ज़्यादा कर सकते हैं। क्वार्टर टी स्पून इसमें जाएगी काली मिर्च का पाउडर। वन टीस्पून इसमें जाएगा क्यूमिन पाउडर यानी कि पिसा हुआ ज़ीरा। वन टीस्पून ही इसमें जाएगा कोरिएंडर पाउडर यानी खुश्क धनिया का पाउडर और क्वार्टर टी स्पून इसमें जाएगा चाट मसाला पाउडर। ये तमाम चीज़ें इसके अंदर डालने के बाद इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये मटेरियल हमारा अच्छा सा मिक्स हो चुका है। इसको अब हम रखेंगे एक साइड पर। फिलिंग तैयार करने के बाद हमने ली bread और bread के हम जो किनारे हैं उनको हम काट लेंगे। ब्रेड स्लाइसेस के किनारे काट के रख लिए। अब उसके बाद एक रोलिंग पिन या बेलन की मदद से इसको हम आहिस्ता आहिस्ता bread को बेलेंगे, स्पेशली इसके किनारों को, और इस तरह से ताकि उसके किनारे सॉफ्ट हो जाएं और साथ में bread जो है वो बिल्कुल एक पतली रोटी की शक्ल में आ जाए। ये देखें इस तरह से, ये देखिए ये बिल्कुल इस तरह से इतनी पतली हो जाएगी। और इस तरह से तमाम स्लाइसेस को आप इस तरह पतली पतली रोटियों की शक्ल में बना के रखें। ये bread को जो हमने बिल्कुल थिन कर लिया था उसका एक स्लाइस रखा हमने और इसके अंदर ये जो हमने मटेरियल तैयार किया था आलू का, इसको हम इस तरह से एक रोल की शक्ल में बना के इसके अंदर रखेंगे। ये रोल जो है, जो हमने आलू का बना के रखा है इसके अंदर, इस फिलिंग को bread से थोड़ा सा अंदर की तरफ होना चाहिए। इसको अब हम स्लोली स्लोली इस तरह से रोल करेंगे और इसके किनारे पर हम थोड़ा सा बिल्कुल पानी लगाकर इसको बंद कर देंगे। ये देखिए इस तरह से इसको हाथ से हमने प्रेस करके बंद करना है। इसके बाद हम इसके किनारों को हल्का सा पानी में डिप करेंगे और इनके किनारों को भी हम अच्छी तरह से सील कर देंगे ताकि फ्राई करते वक्त इसके अंदर से जो मटेरियल है वो बाहर ना आए। इसी तरह से इस साइड पर भी पानी लगाएंगे और पानी लगाने के बाद इसको हम इस तरह से बंद कर देंगे। हल्के हाथ से आपने इसको स्लो स्लो प्रेस करना है तो ये दोनों साइडों से बिल्कुल बंद हो जाएगा। ये देखें इस तरह से ये हमारा एक रोल तैयार हो जाएगा। बाकी रोल भी हम इसी तरह से तैयार करके रख लेंगे। तमाम bread rolls जो हैं वो तैयार हो गए हैं। अब हम करेंगे इनकी कोटिंग। इसके लिए मैंने ये दो अंडे फेंट के रख लिए। इसके अंदर हम डालेंगे अपना bread roll और इसको हम अच्छी तरह से इसको कोट करेंगे। इसके किनारों को भी अच्छी तरह से कोट करना है ताकि फ्राई करते वक्त इसकी जो ऊपर कोटिंग है वो खुल ना जाए। इसको कोट करने के बाद हम इसको bread क्रम्स में डालेंगे और अच्छी तरह से bread क्रम्स में भी इसको रोल कर लेंगे। इसकी कोटिंग बहुत अच्छी सी होनी चाहिए। इस तरह से सारे bread rolls की कोटिंग करेंगे। पैन में ऑयल डालकर गर्म होने के लिए रख दिया था मैंने, जो कि गर्म हो चुका है। अब इसके अंदर जो रोल्स हमने तैयार करके रखे हैं वो एक एक करके इसके अंदर डाल देंगे। हीट जो है वो आपने मीडियम टू स्लो रखनी है, ज़्यादा तेज़ उसका फ्लेम नहीं रखना। और इस पे आप इसको स्लो हीट पर फ्राई करेंगे। मेरे जो नए व्यूअर्स हैं काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और अगर वीडियो पसंद आए, रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें। इस तरह से हम इस रोल्स को इनकी साइड जो है वो साथ साथ चेंज करते रहेंगे ताकि कोई एक साइड जो है वो ज़्यादा डार्क ना हो जाए। सिर्फ दो मिनट लगे हैं और रोल बहुत ही अच्छे फ्राई हो गए हैं। अब हम इनको प्लेट में निकाल लेंगे।
तो ये रेडी हैं potato bread rolls, जो बनाने में बहुत आसान है, इकनॉमिकल भी हैं और खाने में बहुत ही मज़े के हैं। तो आप इनको ज़रूर ट्राई करें और मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।